हेलो एवरीवन, मैं हूं Adarsh Gopawat. स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। आज का लेक्चर होने वाला है हमारा ADR सब्जेक्ट के अंदर ही एक टॉपिक के ऊपर, जो कि है मध्यस्थम पंचाट, Arbitral award. इस वीडियो में हम मध्यस्थम पंचाट को पूरी तरह से समझने वाले हैं। मध्यस्थम पंचाट क्या होता है, वैध मध्यस्थम पंचाट के क्या क्या आवश्यक तत्व हैं, पंचाट जो है डिक्री का रूप कब धारण कर लेता है, यानी कि जो मध्यस्थम पंचाट है वो न्यायालय की डिक्री के बराबर कब हो जाता है, और जो न्यायालय का आदेश है उसमें और पंचाट में क्या क्या अंतर है, इन सब चीजों को आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम जो है विदेशी पंचाट के बारे में जानेंगे। इस बार हम मध्यस्थम पंचाट क्या होता है इसके बारे में पूरा जानने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले तो मध्यस्थम पंचाट, इस शब्द को सुनकर के समझ नहीं आता इतना कि क्या कहना चाहता है, पंचाट क्या होता है, पंचाट शब्द ही क्या है, इस बारे में पहले हम समझ लेते हैं। पहले हम इसकी परिभाषाओं को नहीं देखते हैं, पहले साधारण भाषा में मध्यस्थम पंचाट क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, इस बारे में मैं आपको बता देता हूँ। जैसे न्यायालय से कोई आदेश पारित होता है, न्यायालय की कोई डिक्री पारित होती है, जो न्यायालय का आदेश होता है उसे आदेश या डिक्री कहते हैं। जो न्यायालय का अंतिम निर्णय होता है उसे आदेश या डिक्री कहते हैं। उसी प्रकार से जब कोई विवाद न्यायालय में नहीं जाकर के मध्यस्थम के पास जाता है तो मध्यस्थम की प्रक्रिया द्वारा जो उस विवाद का जो निर्णय दिया जाता है उस निर्णय को जो है मध्यस्थम पंचाट कहते हैं। यानी कि मध्यस्थम पंचाट ही मध्यस्थम द्वारा दिया गया अंतिम निर्णय होता है, उसे मध्यस्थम पंचाट कहते हैं। और न्यायालय अगर कोई निर्णय देता है तो उसे डिक्री या आदेश कहते हैं। तो ये तो हो गया साधारण भाषा में मैंने आपको बता दिया। अब बात करें इसकी परिभाषा की कि इस किताब में, इस एक्ट में इसकी परिभाषा कहाँ दी गई है, तो मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996 की धारा 2 में मध्यस्थम पंचाट की परिभाषा दी गई। वो परिभाषा क्या दी गई है, जब आप वो परिभाषा पढ़ेंगे तो परिभाषा कुछ इस प्रकार है कि मध्यस्थम पंचाट के अंतर्गत एक अंतरिम पंचाट सम्मिलित है। इस एक्ट में कई सारी परिभाषाएं ऐसी है जिनको पढ़ करके हमें क्लियर नहीं होता कि वो शब्द की क्या परिभाषा है या वो शब्द क्या कहना चाहता है, क्योंकि इसमें अधूरी परिभाषा दी गई होती है। पहले की आप वीडियो देखोगे तो उसमें भी मैंने जो परिभाषा इस एक्ट में दी गई है यूं की यूं मैंने आपको बताई है, तो उन्हें पढ़कर लगता है कि या तो वो अधूरी परिभाषा है या उन परिभाषाओं को पूरी तरह से एक्सप्लेन नहीं किया गया है, जिस वजह से हमें वो शब्द समझ नहीं आता। जैसे ये परिभाषा थी इस एक्ट के धारा 2 में लिखी गई मध्यस्थम पंचाट की परिभाषा जो है वो है मध्यस्थम पंचाट के अंतर्गत एक अंतरिम पंचाट सम्मिलित है। सिर्फ यही एक लाइन लिखी गई है, इससे हमें समझ नहीं आता कि मध्यस्थम पंचाट क्या होता है। तो इसीलिए मैंने आपको आम भाषा में बता दिया कि जो मध्यस्थम द्वारा जो अंतिम निर्णय दिया जाता है, अंतिम जो कार्रवाई के बाद अंतिम निर्णय दिया जाता है उसे ही मध्यस्थम पंचाट कहते हैं। यानी कि ये एक तरह का जिस प्रकार से न्यायालय का आदेश होता है उसी प्रकार से मध्यस्थम लोगों को मध्यस्थम तरीके से अगर कोई विवाद का निपटारा होता है उस निपटारे के अंतर्गत जो अंत में जो निर्णय दिया जाता है उसे ही मध्यस्थम पंचाट कहते हैं।
अब madhyastham panchat जो है, क्योंकि न्यायालय ने अगर कोई निर्णय दिया तो वो तो एकदम वैलिड है, लेकिन मध्यस्थम एक अलग प्रोसेस से आ रहा है, तो madhyastham panchat जो होगा उसे कब वैध माना जाएगा, उसे कब वैलिड माना जाएगा, तो उसके लिए कुछ पॉइंट्स हैं। अब वैध madhyastham panchat के आवश्यक लक्षण, किन लक्षणों के होने पर उसे वैध madhyastham panchat माना जाएगा। मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की धारा इकतीस में, धारा 31 में एक परिभाषा दी गई है, काफी लंबी चौड़ी परिभाषा दी गई है, सात आठ पॉइंट के साथ दी गई है। जब उस परिभाषा को आप पढ़ेंगे एक पेज की है, तो उसमें आपको ये सारे पॉइंट मिलेंगे। उसमें डायरेक्ट पॉइंट वाइज नहीं बना रखे, मैंने आपको यहाँ पाँच पॉइंट बना करके मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि क्या क्या आवश्यक लक्षण है, इससे आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। उसमें धारा इकतीस एक, धारा इकतीस दो, धारा इकतीस तीन, इस तरह से धारा इकतीस आठ तक कुछ पॉइंट दे रखे हैं। उन सारे पॉइंट को मैं सम्मिलित रूप से या आपको पाँच पॉइंट में बना करके बताने वाला हूँ। इससे क्या है कि आप बुलेट पॉइंट्स याद करेंगे तो आपको एग्जाम में भी याद रहेगा। जब आप एग्जाम में इस तरह से बुलेट पॉइंट्स के रूप में लिखेंगे तो एग्जामिनर भी आपको अच्छे नंबर देता है। तो बात करते हैं वैध पंचाट के आवश्यक लक्षण के बारे में। इसका पहला लक्षण है, सारे लक्षण कहाँ दिए गए? धारा इकतीस में दिए गए। किसमें? मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996 की धारा इकतीस में वैध पंचाट के आवश्यक लक्षण दिए गए। अब वैध पंचाट के जो आवश्यक लक्षण है उनमें धारा इकतीस एक में थर्टी वन वन उसमें लिखा गया कि पंचाट का लिखित होना आवश्यक है। इस अधिनियम के अंतर्गत मौखिक पंचाट को कोई महत्व नहीं दिया गया है। अगर मध्यस्थम द्वारा मौखिक रूप से कोई बात कही गई है, मौखिक रूप से कोई पंचाट अगर जारी किया गया है या मौखिक रूप से पंचाट की अगर कोई बात की गई है तो उससे कोई महत्व नहीं दिया गया है, उसका कोई महत्व नहीं है, वो एकदम शून्य है। लिखित रूप में अगर कोई पंचाट जारी किया गया है तो उसी का महत्व माना जाएगा। अब लिखित रूप में भी कैसे? लिखित रूप में भी उसी भाषा में पंचाट लिखित होना चाहिए जिस भाषा में मध्यस्थम की सारी कार्रवाई हुई थी। मध्यस्थम की अगर आपने पुरानी वीडियो नहीं देखी तो आप पहले वो पुरानी वीडियो देख करके आइए, उससे आपको इन सारे पॉइंट को समझने में मदद मिलेगी। उसके साथ ही आपको समझ में आएगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ, आप मुझसे कनेक्ट कर पाएंगे। तो मध्यस्थम का लिखित होने में सेम भाषा होनी चाहिए। कौन सी भाषा? जो हम पहले पढ़ चुके हैं कि मध्यस्थम की कार्रवाई होती है उसमें किस भाषा का प्रयोग किया जाता है, जिसमें दोनों पक्षकार जो भाषा को समझते हो या जो मध्यस्थ जो व्यक्ति है वो जिस भाषा को समझता हो ऐसी भाषा को ही जो है मध्यस्थम की भाषा माना जाएगा, तो उसी भाषा में कार्रवाई होगी। और जिस भाषा में कार्रवाई हुई है उसी भाषा में पंचाट भी लिखा जाना चाहिए। सेम भाषा में, जिस भाषा में कार्रवाई हुई है उसी भाषा में madhyastham panchat भी लिखा जाएगा। ये बात कौन करता है? ये मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम धारा इकतीस, मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम की धारा इकतीस एक ये बात कहती है कि पंचाट का लिखित होना चाहिए और वो उसी भाषा में होना चाहिए जिस भाषा में सारी पंचाट की कार्रवाई हुई है। अब बात करें धारा इकतीस दो की, धारा इकतीस एक के कुछ सेक्शन में भी, एक के कुछ भाग में भी यह बात कही गई कि हस्ताक्षरित होना चाहिए, प्लस धारा इकतीस दो में भी पूर्ण रूप से बात कही गई कि हस्ताक्षरित होना चाहिए। जब आप इस एक्ट को पढ़ोगे, आप पीडीएफ डाउनलोड करके पढ़ सकते हो, तो उसमें इस तरह से पॉइंट नहीं बना रखे। ये पॉइंट मैंने आपके लिए बनाए ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए, याद करने में ईजी रहे और आप एग्जाम में जाकर के भूले ना, क्योंकि जब आप पीडीएफ डाउनलोड करके देखेंगे इसके ओरिजिनल एक्ट की, तो उसमें पूरा पैराग्राफ के रूप में लिखा गया है, तो उसे याद करना इतना आसान नहीं होता, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए इस तरह से लिख करके लाया हूँ। तो धारा इकतीस एक के कुछ सेक्शन एक के कुछ भाग में और धारा इकतीस दो में भी ये बात कही गई पंचाट का जो है हस्ताक्षरित होना आवश्यक है। न्यायाधिकरण के जो मध्यस्थम कार्रवाई के जो न्यायाधिकरण है, जो मध्यस्थ व्यक्ति है, उनके द्वारा जो पंचाट जारी किया गया है उस पंचाट पर उनका हस्ताक्षर होना आवश्यक है। सिर्फ लिखित होने मात्र से वो जो है वैध पंचाट नहीं बन जाएगा। सिर्फ लिखा गया है तो उसे वैध पंचाट नहीं माना जाएगा, उस पर उनके हस्ताक्षर भी होने चाहिए। अब पहले मैंने आपको बताया भी था कि माध्यस्थ कितने व्यक्ति होते हैं, पुरानी वीडियो में मैं बता चुका हूँ। माध्यस्थ एक भी हो सकता है, माध्यस्थ तीन भी हो सकते हैं, माध्यस्थ पांच भी हो सकते हैं। ये माध्यस्थ सम संख्या में नहीं होते हैं और कैसे इनका चुनाव होता है ये सब भी मैं आपको बता चुका हूँ। तो अगर एक से अधिक माध्यस्थ है, यानी कि तीन माध्यस्थ है या पांच माध्यस्थ है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा कि एक दो तीन, मान लिया तीन माध्यस्थ, तो कम से कम बहुमत जो माध्यस्थ है उनका बहुमत जो न्यायाधिकरण है, जो बहुमत व्यक्ति है, उनके हस्ताक्षर हो जाने चाहिए। यानी कि कोई भी पंचाट जारी हुआ और उस पंचाट को जारी करने में तीन न्यायाधिकरण थे, तो तीन में से कम से कम दो के हस्ताक्षर तो उस पर होने ही चाहिए, तब जाकर के वो एक वैध पंचाट बनेगा। अगर तीन व्यक्ति थे माध्यस्थ थे, तीन में से केवल एक ने ही उस पर हस्ताक्षर किए, किस पर, मध्यस्थम पंचाट पर अगर एक ही ने हस्ताक्षर किए तो वो वैध पंचाट की श्रेणी में नहीं आएगा। उसके लिए क्या आवश्यक है कि बहुमत का होना का आवश्यक है। अगर तीन है तो दो होने चाहिए, पांच है तो तीन के साइन होने चाहिए। तो ऐसी स्थिति में बहुमत के हस्ताक्षर होने चाहिए, तभी जाकर के वो वैध पंचाट के आवश्यक लक्षण माना जाएगा। अब आ जाते हैं अगले पॉइंट के ऊपर, तिथि एवं स्थान का उल्लेख किया जाना चाहिए। ये कहा धारा इकतीस चार में, ध्यान रहे, पंचाट का लिखित होना धारा इकतीस एक में, पंचाट का हस्ताक्षरित होना इकतीस दो में, और तिथि एवं स्थान का उल्लेखित किया जाना इकतीस चार में, इकतीस तीन में नहीं, इकतीस तीन में अलग पॉइंट है, ये मैंने क्यों लिखा है मैं आपको अभी बताऊंगा। इकतीस चार में तिथि एवं स्थान के बारे में बताया गया है, यानी कि जो पंचाट जारी किया गया है उस पंचाट के अंदर वो पंचाट कब जारी किया गया उसकी तिथि लिखी होनी चाहिए। इसके बाद वो पंचाट किस स्थान पर जारी किया गया, किस स्थान पर बैठ करके लिखा गया, किस स्थान पर पंचाट सुनाया गया, ये बात भी लिखी होनी चाहिए। यानी कि उस पंचाट के अंदर उस स्थान का उल्लेख भी होना चाहिए, किस तिथि को वो पंचाट जारी किया वो तिथि का भी उल्लेख होना चाहिए।
अब पहले मैं आपको पढ़ा भी चुका हूं, मैं आपको बार बार कह रहा हूं कि अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी है ADR की तो वो वीडियोस देखते हुए आइए, सीरीज से चलिए, ताकि आपको ये पॉइंट अच्छे से समझ में आएंगे। तो पहले मैं आपको बता चुका हूं कि स्थान का सिलेक्शन भी कैसा होता है, कोई भी मध्यस्थम कार्रवाई में किसी भी स्थान का चयन कैसे होगा कि इस स्थान पर, ए स्थान पर मध्यस्थम कार्रवाई की सुनी जाएगी, मध्यस्थम कार्रवाई की जाएगी या बी स्थान पर की जाएगी, तो इसका चयन कैसे होता है, पक्षकारों की सुविधा के अनुसार होता है, वाद कहाँ उत्पन्न हुआ उसे देखते हुए होता है, वाद के जो तथ्य है वो कहाँ है उसे देखते हुए उस स्थान का चयन किया जाता है। तो ये सारी चीजें मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ, एक बार आपको रिवीजन के लिए बता रहा हूँ। स्थान का चयन कैसे होता है, पक्षकारों की सुविधा के अनुसार, माध्यस्थ की सुविधा के अनुसार भी कई बार कुछ स्थितियों में कि वाद कहाँ उत्पन्न हुआ था या वाद के जो तथ्य है वो कहाँ है, तो इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए जो मध्यस्थ का जो स्थान है वो चयन किया जाता है। तो उस स्थान का उल्लेख भी इसमें किया जाना चाहिए और जिस तिथि को पंचाट जारी किया गया वो तिथि भी इसमें मेंशन होनी चाहिए। ये था धारा इकतीस चार में। अब धारा इकतीस एक में पंचाट का लिखित होना, इकतीस दो में हस्ताक्षरित होना और इकतीस चार में तिथि एवं स्थान का उल्लेख किया जाना। अब आ जाते हैं इकतीस तीन के ऊपर। इकतीस तीन मैंने नीचे इसलिए लिखा है क्योंकि ये जो तीनों पॉइंट है, ये तीनों पॉइंट पंचाट के अंतर्गत ही लिखे होने चाहिए, या पंचाट के अंतर्गत ही या तो पंचाट लिखा होना चाहिए, उस पर हस्ताक्षरित होना चाहिए, या पंचाट पर तिथि एवं स्थान का उल्लेख होना चाहिए। ये तीनों चीजें जो है वो पंचाट का जो पेपर है उस पर लिखी होनी चाहिए, इसीलिए रिटर्न में होनी चाहिए, इसलिए मैंने इन तीनों को एक साथ रखा है ताकि आपको अच्छे से याद रहे, इन तीनों में कंफ्यूजन ना हो। अब आ जाते हैं इकतीस तीन के ऊपर जो हमने यहाँ छोड़ दी थी। इकतीस तीन क्या है कि कारणों का दिया जाना आवश्यक है। अब मध्यस्थ ने जो भी अपना निर्णय दिया, जो भी पंचाट दिया है, वो पंचाट में वो जो पंचाट दिया है वो वैसा क्यों दिया है, क्या कारण रहे, किन कारणों को देखते हुए मध्यस्थ ने अपना ये निर्णय दिया है, उन कारणों का उल्लेख भी उस पंचाट में किया जाना चाहिए कि इन कारणों की वजह से, इन तथ्यों को देखते हुए, दोनों पक्षों के इन तथ्यों को देखते हुए हम इस निर्णय पे पहुंचे या हम ये निर्णय देते हैं। ये चीज उस मध्यस्थम पंचाट में लिखी होनी चाहिए, आवश्यक है। जब वो लिखी हुई होगी तो ही वो एक वैध पंचाट माना जाएगा। ये कहा था धारा इकतीस तीन में। अब आ जाते हैं अगले लास्ट पॉइंट पर, जो कि ब्याज एवं खर्च का उल्लेख किया जाना। अब ये धारा इकतीस छह में भी है, धारा इकतीस सात में भी है, धारा इकतीस आठ में भी है। बची हुई सारी जो धाराएं थी, जो सब सेक्शन थे, उन सभी में इसी के बारे में प्रावधान किए गए। किसके बारे में? ब्याज एवं खर्च के उल्लेख के बारे में। अब कई बार क्या होता है, मध्यस्थम की प्रोसेस क्या होती है कि कोई वाद उत्पन्न हुआ, पहली प्रोसेस तो वाद उत्पन्न होने की, सेकंड प्रोसेस जब उसे मध्यस्थ को सौंपा गया, थर्ड कब मानी जाएगी, जब थर्ड एक स्टेज मान लेते हैं कि जब वो वाद की जो कार्रवाई चल रही है वो, अगली स्टेज है जब पंचाट जारी हो गया वो, और लास्ट स्टेज है जब जो पंचाट में निर्णय दिया था, जो पंचाट में करने को कहा था वो पूरा हो गया वो। तो ये इतनी सारी कई सारी स्टेज हो सकती है, इन्हें और भी टुकड़ों में बांटा जा सकता है कि जहां से वाद उत्पन्न हुआ, जहां पर मध्यस्थ को सौंपा गया, या जो बीच की जो प्रोसेस चली, जहां पर निर्णय दिया, या निर्णय देने के बाद जिस निर्णय का जहां पालन हुआ वो स्टेज, ये सारी ऐसी बहुत सारी स्टेज हो सकती है। ये मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ, इस पॉइंट को समझाने के लिए। ब्याज या खर्च का उल्लेख। अब मध्यस्थ के पास अगर कोई गया है तो कोई ना कोई वाद उत्पन्न हुआ होगा, तभी जाकर के मध्यस्थ के पास गए। अब कोई वाद उत्पन्न हुआ है तो ऐसी स्थिति में जब वो वाद उत्पन्न हुआ है तो उसमें कोई ना किसी का या तो कोई नुकसानी हुई होगी, किसी का कोई खर्च हुआ होगा, या किसी प्रकार का कोई लेन देन की बात रही होगी, किसी भी प्रकार की धन संबंधी बात हो सकती है। तो ऐसी स्थिति में वो जिस धन संबंधी बात है, जिस अमाउंट की जो बात की जा रही है, उस अमाउंट पर अगर कोई ब्याज देना तय किया गया है कि मध्यस्थ अपने पंचाट में जारी करता है कि भाई इस अमाउंट पर दो परसेंट, तीन परसेंट, दस परसेंट कोई भी जो मध्यस्थ को सही लगता है उतने परसेंट ब्याज अगर तय करता है, तो ऐसी स्थिति में मध्यस्थ व्यक्ति जो है उसे अपने पंचाट में लिखना होगा कि ब्याज कहाँ से गिना जाएगा, कहाँ तक गिना जाएगा। यानी कि जहां से वाद कारण उत्पन्न हुआ, भाई ऐसी कोई गलती की जिसके कारण वाद उत्पन्न हुआ, तो उस दिनांक से, जिस दिनांक को ऐसा कुछ वाद कारण उत्पन्न हुआ था उस दिनांक से लेकर के अब तक का गिना जाएगा, या जहां से कार्यवाही चालू हुई, जिस दिन मध्यस्थम की कार्यवाही चालू हुई पहला दिन था, उस दिन से गिना जाएगा ब्याज, या जिस दिन से वाद कारण उत्पन्न हुआ था पहले वहां से गिना जाएगा, या फिर जिस तिथि से वाद कारण उत्पन्न हुआ और जिस तिथि को पंचाट जारी किया गया, इस दोनों तिथि के बीच जितने दिन थे उतने दिन का ब्याज देना होगा, या जिस दिन पंचाट जारी हो गया उस दिन से लेकर के जब तक सारे पैसे लौटा नहीं दिए जाते तब तक का ब्याज गिना जाएगा। कौन सा ब्याज गिना जाएगा ये उससे मध्यस्थम पंचाट में क्लियर करना होगा। एक बार वापस समझ लीजिए, जिस दिन सपोज ए और बी दो व्यक्ति हैं, इन दोनों के बीच किसी प्रकार का कोई लड़ाई झगड़ा हो गया और ये मध्यस्थ के पास गए, मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूं, इसे आपको लिखना नहीं है। ए और बी की मान लीजिए कोई लड़ाई होगी, किसी प्रकार का कोई विवाद उत्पन्न हो गया, ये मध्यस्थम के पास गए, मध्यस्थम से इन्होंने निर्णय करने का सुनिश्चित किया और मध्यस्थम ने निर्णय किया कि भाई बी ने जो ए से पैसे लिए हैं या बी और ए की जो भी लेन देन है उसमें ए को जो है बी व्यक्ति को ब्याज देना होगा। तो ऐसी स्थिति में सिर्फ अगर ऐसा लिख दिया जाएगा कि ब्याज देना होगा तो वहां क्लियर नहीं होगा कि ब्याज कहाँ से देना होगा, जब पैसे लिए थे तब से देना है, जब वाद उत्पन्न हुआ तब से देना है, जब इन दोनों के बीच लड़ाई हुई तब से देना है, या जब ये दोनों मध्यस्थम के पास गए तब से ब्याज देना है, या जब तक मध्यस्थम की कार्रवाई चली तब तक का ब्याज देना है, या जब मध्यस्थम का पंचाट जारी हुआ तब तक का देना है, या जब तक सारे पैसे लौटा नहीं दिए जाते तब तक ब्याज देते ही रहना है। क्या करना है, ऐसी चीज को क्लियर करना होगा माध्यस्थम पंचाट के अंतर, मध्यस्थम को जब वो ऐसा क्लियर कर देंगे तो ही उसे वैध पंचाट माना जाएगा। तो इन तीनों में यही बात कही है, इकतीस छह में, इकतीस सात में और इकतीस आठ में यही बात कही गई है कि ब्याज कहां से कहां तक गिना जाएगा, इसके बारे में बताया गया। अब आ जाता है हमारे अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि पंचाट कब डिक्री बन जाती है, न्यायालय की डिक्री जो है कब बन जाएगा पंचाट। अब इसको भी अच्छे से समझना है कि ये जो बात है पंचाट कब डिक्री बन जाती है। पंचाट कौन सा होता है, माध्यस्थम जो वो जारी करता है माध्यस्थम पंचाट होता है, यानी कि माध्यस्थम प्रक्रिया द्वारा जो अंतिम निर्णय होता है उसे पंचाट कहते हैं। ये अब अभी, अभी तक हम समझ चुके हैं। और डिक्री यानी कि जो न्यायालय द्वारा डिक्री जारी होती है वो। तो जब ये पंचाट होता है, ये पंचाट डिक्री का रूप कब धारण कर लेगा, ये, ये जो पंचाट है इसकी वैल्यू एक न्यायिक निर्णय जो होता है, न्यायालय द्वारा पारित की गई डिक्री जो होती है उसके बराबर इसकी वैल्यू कब मान ली जाएगी। तो इसके बारे में इसी अधिनियम के मध्यस्थम एवं सुलह अधिनियम 1996 की धारा 36 में बताया गया। अब इसको भी आपको बहुत अच्छे से समझना है कि धारा 36 में क्या बताया गया। मध्यस्थम पंचाट कब डिक्री बन जाता है इसकी इसके बारे में धारा 36 में बताया गया। लेकिन धारा 36 में इन्होंने क्या लिख दिया कि धारा 36 में इन्होंने लिख दिया कि जो धारा 34 में लिखा गया है वो जब पूरा हो जाएगा तो जाकर के पंचाट जो है डिक्री का रूप धारण कर लेगा। यानी कि इन्होंने धारा 36 में ये लिख दिया कि धारा 34 में, धारा 36 में इन्होंने ये लिख दिया कि धारा 34 में जो लिखा है वो हो जाएगा, तब जाकर के पंचाट जो है डिक्री का रूप धारण कर लेगा। तो अब हमें ये पढ़ना है, क्योंकि हमें तो पढ़ना है कि भाई कब डिक्री बन जाएगी, तो उसके लिए हमें धारा 34 भी पढ़नी होगी। धारा 34 में क्या लिखा है कि जहां धारा 34 के अंतर्गत पंचाट को अपास्त करने के लिए आवेदन का समय समाप्त हो जाता हो, ऐसी स्थिति में जो है वो धारा 36 के अंतर्गत पंचाट जो है डिक्री बन जाएगा। यानी कि ए और बी के बीच कोई विवाद उत्पन्न हुआ, उस पर माध्यस्थम पंचाट जारी कर दिया गया। अब पंचाट मान लीजिए एक एक उन्नीस सौ निन्यानवे को जारी किया गया, तो पंचाट की एक निश्चित अवधि होती है, हर मामले में अलग अलग प्रकार से कैसे भी हो सकती है वो, कि भाई उस अवधि तक अगर ए या बी में से कोई भी व्यक्ति उस पंचाट से असंतुष्ट है तो वो जो है धारा 34 के अंतर्गत जो है उसे अपास्त करने के लिए अपील कर सकते हैं न्यायालय में। यही बात लिखी गई, अपास्त करने के लिए आवेदन का समय जो है इसमें बताया गया धारा 34 में। ए या बी में से अगर जो भी व्यक्ति अगर असंतुष्ट है उस निर्णय से, जो मध्यस्थम का पंचाट है उससे असंतुष्ट है, तो वो जो टाइम लिमिट दिया गया होता है उस टाइम लिमिट के अंतर्गत अपील कर सकते हैं उसे अपास्त करने के लिए उस मध्यस्थम पंचाट को। अब अगर वो टाइम लिमिट पूरी हो जाती है, उस टाइम लिमिट के पूरी होने तक ए और बी अगर दोनों में से कोई भी अपील नहीं करता है, कोई भी आवेदन नहीं करता है, तो जब वो टाइम लिमिट जैसे ही पूरी होगी तब जो वो पंचाट है वो पंचाट डिक्री का रूप धारण कर लेगा, यानी कि उस पंचाट की वैल्यू उस डिक्री के बराबर हो जाएगी, उसे एक डिक्री के रूप में मान लिया जाएगा। उस टाइम के पूरे हो जाने के बाद कोई भी जो है उसे अपास्त करने का आवेदन नहीं कर सकता। लेकिन कुछ केसेस में ऐसा भी हुआ है कि जहां यह वैलिड कारण हो कि इस कारण की वजह से जो है इस तिथि के अंतर्गत जो आवेदन नहीं किया जा सकता था, तो ऐसी स्थिति में, ऐसी रेयर स्थिति में मान भी लिया जाता है, उस तिथि के बाद भी जो आवेदन को है स्वीकार कर लिया जाता है। लेकिन ये बहुत रेयर चांस है। जनरली क्या है कि वो तिथि जैसे ही समाप्त हो जाएगी आवेदन करने की, उसके बाद पंचायत जो है डिक्री का रूप धारण कर लेगा। अब जो न्यायालय का आदेश होता है, न्यायालय की जो डिक्री होती है, उसमें और इस पंचाट में क्या अंतर है, इसको हम पढ़ लेते हैं। तो न्यायालय की डिक्री में, न्यायालय के आदेश में और पंचाट में मुख्य तीन अंतर है। पंचाट जो है निपटारा करता है, दोनों पक्षों को सुनेगा और पंचाट ये कोशिश करता है, पंचाट जो है आईपीसी या सीआरपीसी के तहत नहीं चलेगा। मध्यस्थम की जो प्रक्रिया प्रक्रिया होती है उसे आईपीसी या सीआरपीसी के नियमों को मानने की आवश्यकता नहीं होती। ये मैं पहले भी पढ़ा चुका हूँ, पहले भी हम देख चुके हैं। इसी अधिनियम के अंतर्गत ये लिखा हुआ है कि इन्हें इन रूल को फॉलो करने की जरूरत नहीं होती है, वो नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर काम करता है। मध्यस्थ जो है नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पर काम करता है, उसे आईपीसी सीआरपीसी इन सबसे एविडेंस है, इनसे ज्यादा लेना देना नहीं रखना होता है, नहीं रखता ये। तो ऐसी स्थिति में जो मध्यस्थ वाली जो प्रक्रिया है, ये ए और बी दोनों की बातों को सुनती है या दोनों का मिला जुला निर्णय निकालती है, जिसमें इसे भी थोड़ा फायदा हो, इसे भी थोड़ा फायदा हो, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज ए करे, थोड़ा कॉम्प्रोमाइज बी करे। यहाँ ऐसा नहीं देखा जाता कि इसकी गलती है या इसकी गलती है, मिलजुल करके बात को, मामले को शांत करने की कोशिश की जाती है। तो पंचायत के अंदर क्या होता है, निपटारा होता है। लेकिन आदेश जो होता है, न्यायालय का आदेश, उसमें निपटारा नहीं होता। हो सकता है ए के विपक्ष में आ जाए निर्णय, बी पे विपक्ष में आ जाए, जो गलत होगा उसके विपक्ष में निर्णय आ सकता है। हो सकता है उस निर्णय से दोनों खुश हो जाए, या हो सकता है दोनों को ही उस निर्णय से कोई फायदा ना मिल रहा हो। तो ऐसी स्थिति में पंचायत जो है वो निपटारा करने का कार्य करता है, और आदेश जो है निपटारा कर भी सकता है और विपक्ष में भी हो सकता है। अब पंचाट जो है, पंचाट में ऐसे शब्दों का प्रयोग किया जाता है कि पंचाट या अंतिम पंचाट है या अंतिम पंचाट नहीं है। लेकिन आदेश में जो आदेश होता है वो अंतिम आदेश ही होता है, उसमें ऐसे अंतिम आदेश जैसा कुछ नहीं होता। पंचाट में अंतिम पंचाट जैसा होता है, परंतु आदेश के अंदर अंतिम आदेश जैसा कुछ नहीं होता। आदेश जो होता है वो स्वतः ही अंतिम आदेश ही होता है। अब जो पंचाट है, ये पंचाट अपील योग्य होता है। पंचाट से अगर कोई व्यक्ति संतुष्ट नहीं है तो उसकी अपील की जा सकती है। लेकिन जो न्यायालय का आदेश होता है वो अगर नीचे के न्यायालय, सेशन न्यायालय या डिस्ट्रिक्ट न्यायालय या हाई कोर्ट ऐसे न्यायालय है तो उनकी ऊपर की कोर्ट में अपील की जा सकती है। लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट से ही अगर कोई ऐसा आदेश आ गया है या ऐसा कोई आदेश जारी कर दिया गया है तो जिसकी अपील ही नहीं की जा सकती, तो हो सकता है कि आदेश के अंदर अपील की भी जा सके और अपील नहीं भी की जा सके। लेकिन पंचायत जो होते हैं उनके अंदर सदैव अपील की जो गुंजाइश है वो बनी रहती है।
तो ये था आज का हमारा मध्यस्थम पंचाट का पूरा टॉपिक। इसके आगे हम विदेशी पंचाट को भी समझेंगे। आज का टॉपिक आपको कैसा लगा ये मुझे कमेंट करके बताएं। नेक्स्ट किस टॉपिक के अंदर आप अपनी वीडियो चाहते हैं ये भी मुझे बताएं। इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन चेक करते रहना, हो सकेगा तो मैं इसके अच्छे से नोट्स मुझे तैयार हो जाते हैं अगर, तो मैं आप लोगों को वहाँ लिंक अवेलेबल करा दूंगा। Thank you.